हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Anju stritching idea channel पर। मैं अंजू। तो आज देखिए मैं पुराने कपड़े पिलो कवर में कुछ उठाकर लेकर आई हूँ और कुछ बचे हुए कतरन के कपड़े हैं, इन्हीं का हम diy करेंगे और दो आइडियाज़ मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स देखिए, हम जो कट्टे होते हैं चावल गेहूँ के, वो भी हम यूज करेंगे इसके अंदर, और जो चादर होती है, जो बेडशीट होती है, उनका भी हम यूज करेंगे। तो चलिए फिर मैं फटाफट से बताती हूँ कि हम किस प्रकार से यूज करेंगे। सबसे पहले देखिए हमें क्या करना है, कपड़े छांट लेने हैं, ज़्यादा गले सड़े हैं तो वो काम में नहीं आएंगे। फिर कुछ काम के जो पीसेस हैं हम उनको कुछ इस प्रकार से कट करके हम निकाल लेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक जो हमारे काम का नहीं है उसको कट करके साइड में निकाल देंगे और हमें अच्छे अच्छे पीसेस इसमें से कट करके निकाल लेने हैं। अब इनको हम दो को एक साथ में लेंगे और पाँच इंच की लंबाई से हम इसकी कटिंग करेंगे और चौड़ाई भी हम इसकी पाँच इंच की रखेंगे। और ये हमें ढेर सारे पीस कट कर लेने हैं। टोटल ये हमारे सत्ताईस पीस लगेंगे। अब देखिए ये सारे मैंने सेट करके रख लिए हैं मैचिंग के हिसाब से। अब एक के ऊपर एक ऐसे रखते जाएंगे और यहाँ पर सिलाई लगाते जाएंगे और ये लंबाई में कुछ इस प्रकार से सिलाई लगा के हम सारी पट्टियाँ अटैच कर लेंगे। और चौड़ाई में चार पट्टी हैं और लंबाई में सात पट्टी हैं। इसमें सारी पट्टियाँ मैंने अटैच कर ली हैं। अब देखिए हमें कुछ इस प्रकार से पकड़ना है इनको और सिलाई जो है हमें सीधी साइड लगानी है इनमें, और एक के साथ एक को जोड़ते जाएंगे और सारी पट्टी आपस में जोड़ लेंगे। उसके बाद देखिए डबल फोल्ड में हमें ये कट्टा लेना है, चावल गेहूं की जो खाली बोरी कट्टे होते हैं उनका यूज करना है। उसके ऊपर आप बेडशीट को रख लेना, मोटा कपड़ा रखना है और फिर मेन फैब्रिक को रख लेंगे जो हमने तैयार किया है पीसेस जोड़ के। फिर मैंने दो इंच चौड़ी लंबी पट्टियाँ कट कर ली हैं और इस पट्टी को हम डबल फोल्ड करेंगे और जो हमारी सिलाई है उसके पास पास में रखेंगे इसको। डबल फोल्ड करते हुए हमें इस पट्टी से जो सिलाई है, सिलाई मार्जिन बाहर दिख रहा है, इसको कवर करना है। तो देखिए सिलाई मार्जिन के पास में रखेंगे और आधा इंच सिलाई मार्जिन को छोड़ते हुए अंदर की साइड हम इसको पूरे में सील लेंगे। अब देखिए इसको पलटेंगे और सिलाई मार्जिन इसके अंदर आ जाएगा अब, और इसके ऊपर एक सिलाई लगाते जाएंगे, किनौर की सिलाई लगाएंगे ये हम। और एक के बाद एक हमें सारी पट्टियां अटैच कर लेनी है कुछ इस प्रकार से।
अब हमें क्या करना है, लंबाई में भी देखिए सिलाई मार्जिन बाहर दिख रहा है तो इसके ऊपर भी सेम तरीके से हमें अटैच कर लेनी है कुछ इस प्रकार से। अब देखिए मैंने ये तीन इंच चौड़ी पट्टी कट करके ले ली है लंबी, इसको डबल फोल्ड करेंगे और इस सीट को हम कर लेंगे उल्टा और किनौर से रखेंगे इसको और लंबे में सील के अटैच कर लेंगे इसको। तो मैंने सील के इसको अटैच कर लिया। अब इसको फोल्ड करेंगे और अंदर की साइड घुमाते हुए इसके ऊपर भी हमें सिलाई लगा लेनी है किनौर की। एक साइड से सील गई है ये पट्टी, अब हमें घुमा लेना है इसको और दूसरे किनौर से भी सेम तरीके से हमें इस पट्टी को रखना है। इसको पलट लेंगे और यहाँ से रखेंगे पट्टी को और कुछ इस प्रकार से पलट कर इसको भी हम अटैच कर लेंगे सिलाई लगाते हुए। अब हमें तीसरी साइड भी देखिए कुछ इस प्रकार से रखना है, इसको पलट लेंगे और देखिए नीचे हमें लास्ट में कुछ इस प्रकार से आधा इंच एक्स्ट्रा कट करके पट्टी को अंदर फोल्ड कर लेना है, जिससे कॉर्नर पर फिनिशिंग अच्छे से आ जाएगी। और इसको भी सिलाई से अटैच कर लेंगे। तो देखिए चारों कॉर्नर हमारे अच्छे से फिनिशिंग के साथ ये रेडी हो गए हैं इसके। ये देखिए चारों कॉर्नर पे अच्छे से फिनिशिंग आई है। आप इसको बड़ी साइज़ में बनाकर मैट की तरह यूज कर सकते हैं। मैंने ये Dormate बनाया छोटी साइज़ में। तो देखिए नीचे की साइड भी इसका कितना फिनिशिंग, जिससे कितना प्यारा लुक है इसका। और ये अच्छी बात ये है कि ये वॉशेबल बनकर तैयार हो गया है और वेस्ट मटेरियल से बना है और कितना प्यारा लग रहा है ये। तो फ्रेंड्स बताइएगा ज़रूर ये वाला आइडिया आपको कैसा लगा। देखिए ये इसका फाइनल लुक है। चलिए फिर अब हम नेक्स्ट आइडिया की तरफ बढ़ते हैं। उसके लिए देखिए मैंने ये कुछ पीसेस कट करके रख रखे हैं पहले से और इसकी लंबाई रहेगी साढ़े दस इंच की और चौड़ाई रहेगी तीन इंच की। अब हमें एक के ऊपर एक रखेंगे और सिलाई से अटैच करते जाएंगे। चौड़ाई में हम इसको अटैच कर लेंगे, दूसरी पट्टी तीसरी पट्टी को इसके ऊपर रखेंगे और अटैच कर लेंगे। अब चौथी पट्टी को भी रखेंगे इसके ऊपर और अटैच कर लेंगे। और इसी प्रकार से हमें ये चार पीस बनाकर तैयार कर लेने हैं और इनके ऊपर हम प्रेस कर लेंगे एक बार। तो मैंने प्रेस करके चार पीस तैयार कर लिए हैं। अब देखिए इनको कुछ इस तरीके से डिजाइन में रखेंगे हम और इस पीस को इसके ऊपर रख कर हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे, अटैच कर लेंगे इसको इधर से। दूसरे पीस को भी उठाएंगे और इसके ऊपर इस प्रकार फोल्ड करेंगे और यहाँ पर बीच में सिलाई लगा लेंगे।
अब देखिए इनको लंबे में पूरे में हमें सिलाई लगा लेनी है बीचों बीच। इसको ओपन करेंगे और एक बार इसको अच्छे से प्रेस से हम बैठा लेना है हमें। सिलाई मार्जिन जो अंदर वाला है वो एक साइड करके फिर हमें इसके ऊपर प्रेस कर लेना है, तो ये इधर उधर नहीं जाएगा और ये फिनिशिंग के साथ बनकर हमारा ये तैयार हो जाएगा। अब देखिए मैंने एक प्लेन कपड़ा लिया है जो सेम साइज़ का है। अब मैंने फोम सीट रखी है इसके ऊपर, फोम सीट छोटी पड़ गई तो मैंने छोटा टुकड़ा रख लिया इसके ऊपर। अब ये मेन सीट रखेंगे इसके ऊपर और पूरे को पिनअप कर लेंगे ताकि कपड़ा इधर उधर ना खिसके, तीनों चीज़ें आपस में सेट हो जाएंगी। अब आती है मेन चीज़ इसमें सिलाई की डिज़ाइन जो हमें देनी है इसके ऊपर। तो देखिए इधर से हमें जो रेड वाला पार्ट है इसका वो हमें पहले कवर करना है सिलाई से, और सिलाई से भी हमें इसके ऊपर डिज़ाइन बनानी है। तो आप ध्यान से देखना एक एक सिलाई को। अब देखिए हमें इस कॉर्नर से सिलाई शुरू करनी है और सलवटें नहीं आनी चाहिए बीच में कहीं पर भी। इसके अंदर हम जितनी फिनिशिंग से सिलाई लगाएंगे उतना ही अच्छा लगेगा बनने के बाद। अब हमें इसकी नोर से सिलाई को शुरू करना है और यहाँ पर आकर हमें घुमा लेना है। अब यहाँ से सिलाई शुरू करेंगे दूसरी साइड से और इस सिलाई को हमें इस साइड घुमाना है। यहाँ पर लेकर आएंगे और सिलाई लगा लेंगे इसके ऊपर। अब हमें इसके बीच में सिलाई लेकर जानी है, बीचों बीच सिलाई लगानी है इसके ऊपर। और यहाँ पर यहाँ तक सिलाई आने के बाद इसको कुछ इस प्रकार से घुमा लेना है। अब हमें सेम तरीके से दूसरी साइड भी सिलाई को लगाना है। यहाँ तक आने के बाद यहाँ से भी घुमा लेंगे तो ये इसके अंदर सिलाई से भी डिज़ाइन बन जाती है कुछ इस प्रकार से। अब हमें क्या करना है, ये जो दूसरे पार्ट हैं हमारे, जो तीन पीस बच गए हैं, इसके किनौर किनौर पे सिलाई लगाएंगे जहाँ पर ये ज्वाइंट है। यहाँ पर सिलाई लगाएंगे और अब दूसरी साइड भी देखिए इसके बीच में सिलाई लगाएंगे। अब इसके बीच में सिलाई लगाएंगे, येलो वाली पट्टी के बीच में सिलाई लगाएंगे। अब येलो वाली जो पट्टी है हमारी उसके किनौर के ऊपर हमें सिलाई लगानी है यहाँ पर।
अब एक सिलाई इस ग्रीन वाली पट्टी के बीच में लगानी है। तो हमें सारे बॉक्स इसी तरीके से तैयार करने हैं। एक एक सिलाई किनौर पर लगाएंगे और एक एक सिलाई बीच में लगाएंगे। इनके किनौर पे लगाएंगे और एक एक सिलाई हमें बीच में लगानी है इनके। बिल्कुल सिंपल सा तरीका है। सभी बॉक्स इसी प्रकार से रेडी कर लेंगे। तो देखिए मैंने सभी बॉक्स तैयार कर लिए हैं सिलाई लगाकर। ये देखिए एक एक सारी सिलाइयाँ लगा ली है। अब साइड में से जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको कट करके फिनिशिंग देंगे। अब हम इसको पलट लेना है और यहाँ पर हमें चाहिएगी अब तीन इंच चौड़ी पट्टी। ये मैंने रेड कलर की ली है और इसको यहाँ पर रखेंगे सीधा, सिंगल रखेंगे, इसको डबल फोल्ड करके नहीं रखेंगे। और आधा इंच सिलाई मार्जिन को छोड़ते हुए देखिए सिलाई लगाएंगे इसके ऊपर। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे। सेम तरीके से हमें दूसरी साइड भी रख के पट्टी को सील लेना है इसके साथ में। अब इनको पलटेंगे अंदर की साइड और ये देखिए डबल फोल्ड करते हुए यहाँ पर किनौर पर हमें सिलाई लगा के इसको अटैच करना है पूरी लंबी में। और दूसरी साइड वाली पट्टी को भी सेम तरीके से। अब देखिए ये पट्टियाँ मैंने साइड में अटैच कर ली हैं सिलाई लगाकर। अब इधर जब हम पट्टी लगाएंगे तो देखिए मैं बताती हूँ कैसे लगाना है। आधा इंच या एक इंच ऊपर की साइड पट्टी को निकालेंगे और इसको टर्न कर देंगे अंदर की साइड और फिर इसके ऊपर हमें सिलाई लगाना है। और लास्ट में भी देखिए हमें एक इंच एक्स्ट्रा पट्टी को कट कर लेना है और इस पट्टी को अंदर की साइड ऐसे फोल्ड करेंगे और फिर इसके ऊपर हमें इसको सील लेना। अब देखिए जब हम इसको सीधा करेंगे तो देखिए बहुत अच्छी फिनिशिंग आएगी कॉर्नर के ऊपर। अब इसको इस प्रकार डबल फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए कितने अच्छे कॉर्नर बनते हुए जा रहे हैं इसमें। लास्ट में भी देखिए बहुत अच्छी फिनिशिंग आई है कॉर्नर पर। सेम तरीके से हमें इधर भी पट्टी रख ले, ज्वाइंट कर लेनी है रख कर उल्टी साइड। एक इंच एक्स्ट्रा रखेंगे ऊपर से और फोल्ड कर लेंगे उसको। तो इस प्रकार से देखिए ये हमारा प्यारा Dormate बनकर तैयार हो जाता है। आप इसको गद्दे की तरह भी बड़ा बनाकर यूज कर सकते हो, आप इसको Dormate की तरह भी यूज कर सकते हो। देखिए इसकी फिनिशिंग कितनी अच्छी आई है कॉर्नर के ऊपर और बनाना भी ये कितना आसान है। एक एक सिलाई देखिए कितनी डिज़ाइन से और फिनिशिंग के साथ आई है। और ये देखिए इसके कॉर्नर उल्टी साइड भी देखिए इसकी फिनिशिंग, सारी सिलाइयाँ डिजाइन से बनी हुई हैं। तो फ्रेंड्स आप वीडियो तो देख लेते हो लेकिन लाइक कमेंट नहीं करते हो। आपके एक लाइक और एक कमेंट से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है और बहुत अच्छी अच्छी वीडियो बनाने का मन करता है। लेकिन जब आप लाइक कमेंट नहीं करते हो तो वीडियो बनाने का, अच्छी अच्छी वीडियो लाने का मन नहीं करता है। तो उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की वीडियो ये आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक कमेंट ज़रूर करना। मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, बाय।